बसंत आगमन की खुशी में रामपूर में मनाया जाने वाले जिलास्तरिये फाग उत्सव की तयारियान जोरो पर है उत्सव के तुरान ट्रैफिक व्यवस्था सुचारू हो और देवी देवताओं की शोभा यात्रा प्रभाविक ना हो इसके लिए पुलिस ने ट्रैफिक प्लान बनाया है पुलिस ने ट्रैफिक व्यवस्था को दुरुस्त रखने के लिए रामपूर बजार से भारी वहनों की आवजाही पर पूरी तरह से रोक लगाई हैं रामपूर बुशेहर में आसपास के देवी देवताओं की उपस्थिती में मनाया जाने वाला जिलास्तरिय फाग उत्सव 22-25 मार्च तक आयुजित किया जायेगा उत्सव के दरान ट्रैफिक व्यवस्था और बजार और मुखे मार्ग में निकलने वाली देवी देवताओं की शोभा यातरा प्रभावित ना हो इसके लिए पुलिस ने ट्रैफिक प्लान तयार किया है पुलिस का प्रयास है कि मेले के दरान भीड की वज़ा से यातायात भी प्रभावित ना हो इसलिए कि नौर की और जाने वाले भारी वहनों को रामपुर बजार से पूर्व बजीर बावडी से बाईयोर से सतलोष नदी की नारे होते हुए जाकरी भेजा जाएगा जबकि किनौर और जूरी सराहन की और से आने वाले भारी वहनों को जाकरी से चाटी होते हुए बजीर बावडी और ब्रॉ भीजा जाएगा रामपुर के DSP अभिमन्यू वर्मा ने बताया कि ट्रैफिक जाम की समस्या को देखते हुए रामपुर बजार से दिन में भारी वहनों की आवजाही पर रोक लगाई गए हैं उन्होंने लोगों से भी अपील की है कि मेले में व्यवस्था बनाए रखने के लिए सहयोग प्रदान करें सिटी चैनल के लिए रामपुर से विशेश नेगी की रिपोर्ट